ये बीसवीं सदी नहीं, बदल गई है दुनिया। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में भारत ने ऐसी की धुलाई कि शायद ही भूल पाए चीन। भारत ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में सुधार का अड़ंगा लगाने के लिए चीन को जमकर फटकार लगाई है। भारत ने सुरक्षा परिषद में सुधार के लिए पेश किए गए यूएफसी आम सहमति के लिए एकजुटता मॉडल को बेकार बताते हुए इसकी आलोचना की। संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी दूत रुचिरा कंबोज ने कहा, यूएफसी मॉडल संयुक्त राष्ट्र के स्थायी सीट में कोई बदलाव नहीं होने देता। साथ ही इसमें अफ्रीका और ग्लोबल साउथ को कोई प्रतिनिधित्व नहीं दिया गया है। कंबोज ने कहा कि यूएफसी में शामिल 12 सदस्य और दो पर्यवेक्षक संयुक्त राष्ट्र में शामिल अधिकांश देशों के विचार के खिलाफ हैं। इसके साथ ही रुचिरा कंबोज ने यूएफसी मॉडल का समर्थन करने वाले चीन की पोल भी खोली है। रुचिरा कंबोज ने 18 मार्च को आईजीएन बैठक के दौरान कहा, यूएफसी मॉडल संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की स्थायी और अस्थायी सीट में किसी विस्तार का विरोध करता है। मेरा सवाल है कि ये मॉडल किस तरह से अफ्रीका, लैटिन अमेरिका और दक्षिण एशिया को शामिल करता है। भारतीय दूत ने आगे कहा, अफ्रीका जहां पर चौवन देश है जो संयुक्त राष्ट्र की दोनों श्रेणियों में सुधार की मांग कर रहा है, क्या ये उचित नहीं है कि जब अफ्रीका खुद सुधार की मांग कर रहा है तो इसका फैसला उनके आधार पर होना चाहिए। मेरी यूएफसी से मांग है कि अफ्रीका और दूसरों को स्थायी श्रेणी में क्यों प्रतिनिधित्व नहीं मिलना चाहिए। चीन के इरादों की खोली पोल। कंबोज ने आगे कहा, भारत का मानना है कि बिना सीट, बिना अधिकार, बिना आवाज़ के ग्लोबल साउथ के देश यूएनएससी में आते हैं और चले जाते हैं, जो कि बड़ी संख्या में ग्लोबल साउथ के देशों के लिए अस्वीकार्य है। उन्होंने यूएफसी मॉडल के आधार पर यूएफसी के पर्यवेक्षक सदस्य चीन की मंशा पर सवाल उठाया। उन्होंने कहा, यूएफसी मॉडल कहता है कि सुरक्षा परिषद की स्थायी सीट में किसी भी सुधार को उसमें शामिल स्थायी सदस्यों की सहमति के बिना नहीं किया जाना चाहिए। क्या ये गलत नहीं है? कंबोज ने स्थायी परिषद को बीसवीं सदी की भू राजनीतिक स्थिति के हिसाब से बताते हुए कहा कि आज समय बदल गया है, आज दुनिया बहुध्रुवी हो गई है और ऐसे में संयुक्त राष्ट्र बिना बदलाव के काम नहीं कर सकता है।